गुड मॉर्निंग एवरीवन। दोस्तों आज है मई 24, 2023 और हम लोग करेंगे The Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और फिर से आज आपके लिए कुछ टॉपिक्स यहाँ पे लेके आया हूँ। तो ये जो कल वाला टॉपिक था साइबर थ्रेट, ये हम लोग कल टाइम की कमी की वजह से नहीं कर पाए थे, लेकिन आज हम इस टॉपिक को करेंगे। साइबर थ्रेट के बारे में अच्छे से डिस्कशन हम यहाँ पे करने वाले हैं। जीएस पेपर 3 में यहाँ पे पहले से कई बार क्वेश्चन पूछे भी गए हैं और कुछ क्वेश्चन को यहाँ पे आपकी प्रैक्टिस के लिए इंक्लूड भी किया गया है। तो ये कल वाले टॉपिक से है। उसके अलावा एनपीआर और सेंसस के बीच में क्या रिलेशन है, और इस समय हम लोग देखिए सेंसस तो इंडिया में हो नहीं रहा है, लेकिन उसके अंदर कुछ चेंजेस यहाँ पे किए गए हैं, उसके बारे में बात करेंगे जीएस पेपर 2 से। इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में रिलेशन में बात करेंगे। आपको पता ही है कि मोदी जी जो है फिजी गए थे और उसके बाद जो है पपुआ न्यू गिनिया गए थे और अभी वो ऑस्ट्रेलिया की यात्रा पे हैं, तो उसके बारे में इंडिया ऑस्ट्रेलिया रिलेशन के बारे में थोड़ा बात कर सकते हैं। पैराडॉक्स ऑफ ब्रिक्स, ब्रिक्स एक बहुत बड़ा ग्रुप है जहाँ पे ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका है। आ, इसके क्या-क्या पॉजिटिव पॉइंट है, क्या-क्या नेगेटिव पॉइंट है, धीरे-धीरे ब्रिक्स की इंपॉर्टेंस दुनिया में कम क्यों हो रही है और कुछ कंट्रीज ब्रिक्स को इन, ज्वाइन करने के लिए ब-, बड़ा ही ज्यादा you know excited नजर आ रही हैं, तो इसका रीजन क्या है, ब्रिक्स के पैराडॉक्स के बारे में बात करेंगे। और यहाँ से हम लोग UPSC में कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी देखने वाले हैं जो पूछे गए हैं ऑलरेडी, तो वो भी हम लोग यहाँ पे करेंगे। उसके अलावा कुछ एडिशनल आर्टिकल भी अपने पास बनते हैं। और भी लेकिन आ, कल आपको पता है कि रिजल्ट आ चुका है, है ना, 2022 का रिजल्ट आ गया भैया। और आपने देखा ही होगा कि जो टॉप 4 हैं वो गर्ल्स हैं, तो ये अपने आप में ही एक बड़ी बात है। हालांकि इसमें कोई ज़्यादा सच कुछ लोगों का ये मानना है कि जेंडर को कोई खास फर्क पड़ना नहीं चाहिए, गर्ल्स हो या बॉयज़ हो, अल्टीमेटली सोसाइटी का पार्ट बन के आपको जाना है। लेकिन जिस तरह से हमारी पैट्रियार्कल सोसाइटी है, लोगों लड़कियों को उतना मौका मिलता नहीं है हमारे यहाँ पे बाहर निकल के तैयारी करना, पढ़ना एंड ऑल that. उस हिसाब से अगर देखा जाए, क्योंकि उनके पास अपॉर्चुनिटी कम होती है, तो जो भी थोड़ी सी अपॉर्चुनिटी मिलती है वीमेन को और उसमें वो इतना बेटर परफॉर्म करती हैं, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो मिलियंस ऑफ गर्ल्स के लिए लड़कियां जो है रोल मॉडल हो सकती हैं डेफिनेटली, और होना भी चाहिए जिस तरह से उन्होंने यहाँ पे ये फीट हासिल किया है। तो एक तो वो चीज़ है, और तो रिजल्ट आ चुका है, तो हर साल की तरह आपको खूब सारा मोटिवेशन तो मिलेगा ही खैर काम करने के लिए। आ, तो आप अपनी तैयारी में लगे रहें। टाइम तो लगता है, अगर आप देखिए इनमें किसी की भी आप जर्नी को उठा के देखिए, सिर्फ टॉप 4 की ही नहीं बल्कि आप किसी भी जर्नी उठा के देखिए जिसका सिलेक्टेड जो कैंडिडेट हुए हैं, जर्नी थोड़ी लंबी रहती है ऑफ कोर्स, तो थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है। पेशेंस बहुत जरूरी है। पेशेंस के साथ साथ आपको डिसिप्लिन भी रहना पड़ता है। डिसिप्लिन का मतलब ये होता है कि आपको डेली स्टडी करनी पड़ती है, तो आपको स्टडी में गैप नहीं आना चाहिए। कुछ लोग ऐसा करते हैं कि वो क्या करते हैं, हफ्ते में 3 दिन जो है 15-15 घंटे पढ़ाई करते हैं, फिर 3 दिन जो है वो रेस्ट करते हैं। वो सब नहीं चाहिए। डेली बेसिस पे डिसिप्लिन चाहिए और आपको साथ के साथ पेशेंस भी रखना पड़ेगा। पेशेंस आप तभी रख पाते हो जब आपका पॉजिटिव एटीट्यूड होता है कि हाँ, आपने पर भरोसा रखिए कि हाँ हो जाएगा, मेहनत मैं कर रहा हूँ या कर रही हूँ, धीरे धीरे मुझे एक दिन इसका रिजल्ट मिलेगा। अगर आप ये सोचोगे अरे यार जल्दी से काम हो जाए, सक्सेस देखो जल्दी नहीं मिलती है। जितना बड़ा आपका टारगेट होता है ना, उतना ही ज्यादा आपको पेशेंस रखना पड़ता है। सक्सेस का कोई शॉर्टकट नहीं होता है, लगातार मेहनत करनी पड़ती है।
दिन रात मेहनत करनी पड़ती है, बिना गैप के मेहनत करनी पड़ती है, कंटिन्यूस लर्निंग होती है। और कंटिन्यूस लर्निंग कभी भी एंजॉयबल नहीं होती है, हमेशा डिफिकल्ट होती है, बहुत सारा सेक्रीफाइस करना पड़ता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो ये आप ये सोचोगे कि मैं, मैं तैयारी भी कर लूंगी और कर लूंगा और मैं एंजॉय भी कर लूंगा, नहीं, वो नहीं हो पाता है, एंजॉय नहीं होता है। लेकिन हाँ, जो एंड रिजल्ट आता है वो डेफिनेटली बहुत एंजॉयबल होता है। तो आप उसको करते रहिए, अपने ऊपर भरोसा रखिए, अपने रिसोर्सेज के ऊपर भरोसा रखिए और अपनी मेहनत के ऊपर भरोसा रखिए, तो डेफिनेटली डेफिनेटली अच्छा रिजल्ट यहाँ पे डेफिनेटली आएगा। और हम तो आपके साथ खैर हैं ही, Current Affairs के लिए तो ऑलरेडी मैं आपके साथ खड़ा ही हुआ हूँ। आप हमारे यहाँ पे आते हो तो ऑफकोर्स Current Affairs के लिए आते हो, आप हमारा Foundations Course वगैरह भी ज्वाइन करते हो, बहुत सारे बच्चों ने किया भी हुआ है और उनको बेनिफिट भी उससे मिल रहा है। Current Affairs की जहाँ तक बात करें तो आपको मैंने वैसे कल बता ही दिया था कि Current Affairs के लिए हम लोगों ने स्पेसिफिकली अभी एक प्रोग्राम लॉन्च किया हुआ है, जिसमें हम लोग सैटरडे के दिन, सैटरडे को वीकेंड पे आपके पूरे वीक का Current Affairs आपको कवर करवाया जाता है, मेंस और Prelims दोनों के पर्सपेक्टिव से। तो आप ये जो कोड यहाँ पे देख रहे हो स्कैनर, इसको स्कैन करके कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप S C one thousand, Sitender Chaudhary one thousand, अगर आप कोड को यूज करते हो तो कुछ डिस्काउंट भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो मेरे साथ बने रहिए इस पूरी जर्नी में, क्योंकि Current Affairs बहुत जरूरी है। Current Affairs अगर आप अच्छे से कर लेते हो तो बहुत सारी चीजें, स्टैटिक पोर्शन भी आपका वैसे भी कवर हो जाता है। चलिए बच्चों, पहले टॉपिक में बढ़ते हैं। पहला टॉपिक देखिए क्या कहता है, ये कल वाला टॉपिक है basically. New Jamtara police widen probe into network of the scammers in Nuh. Nuh जो है वो एक डिस्ट्रिक्ट पड़ती है हरियाणा के अंदर, जो कि हरियाणा राजस्थान बॉर्डर पे स्थित है। पहले तो आपको ये बताता चलूं ये जमतारा क्या है। जमतारा के बारे में देखिए, एक नेटफ्लिक्स के ऊपर एक टीवी सीरीज भी बन चुकी है पूरी, जमतारा करके, उसके दो सीजन आ चुके हैं। जमतारा में इंडिया में जितने भी ज्यादा साइबर अटैक होते हैं ना इंडिया में, आप ये मान के चलिए उनमें से सिक्सटी सेवेंटी परसेंट जमतारा से ही आते हैं। तो जमतारा में बहुत सारे लोग इस पूरे रैकेट के अंदर इंक्लूड होते हैं, जो लोगों को फेक कॉल करते हैं, उनके अकाउंट से पैसा ले लिया जाता है, वो सब चीजें वहां पे होती हैं। तो कोविड के बाद क्या हुआ, देखिए ऑलरेडी जो नूह है ना, नूह कई चीजों के लिए एक्चुअली इसका नाम पहले से बदनाम है, according to this article and according to crime criminal data of the police record as well. कौन कौन सी चीजों के लिए? व्हीकल थेफ्ट के लिए और कैटल स्मगलिंग के लिए ऑलरेडी नूह काफी बदनाम है, क्योंकि एक तो राजस्थान और हरियाणा के बॉर्डर पे पड़ता है, तो कैटल की स्मगलिंग खूब सारी होती है और बॉर्डर वगैरह क्रॉस कर ले, ले, ले जाते हैं क्रिमिनल्स। और व्हीकल थ्रेट को लेके भी काफी ज्यादा बदनाम ये माना जाता है, क्योंकि एनसीआर एरिया में ऐसा माना जाता है कि जो व्हीकल थ्रेट होते हैं, चोरियां होती हैं व्हीकल्स की, वो ज्यादातर यहीं के क्रिमिनल्स करते हैं। लेकिन कोविड नाइन्टीन में क्या हुआ, सब चीजें बंद हो गई, एक्टिविटी कम हो गई और लोग ज्यादातर ऑनलाइन जाने लगे, हर चीज के लिए ऑनलाइन करने लगे। तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना कुछ नया काम धंधा पकड़ा जाए।
क्योंकि देखिए अकॉर्डिंग टू नीति आयोग 2018 रिपोर्ट, यहाँ पे लिखा हुआ है नीति आयोग की 2018 की रिपोर्ट के हिसाब से ज-, नूह जो है ना हरियाणा में, ये हन-, इंडिया की 100 मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स में है। तो अनएम्प्लॉयमेंट भैया, गरीबी यहाँ पे बहुत ज्यादा है, तो ये it's a perfect breeding ground to cyber crime. तो बेसिकली पूरी अच्छी रेसिपी बन गई। हरियाणा राजस्थान बॉर्डर पे है, चेक। दिल्ली एनसीआर के पास में पड़ता है, चेक। अनएम्प्लॉयड यूथ है, चेक। लोग ज्यादातर ऑनलाइन शॉपिंग करने लगे, चेक। लोगों के पास डिजिटल लिटरेसी भी नहीं है, चेक। ये पूरा परफेक्ट रेसिपी बन गया नूह को एक नया एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी देने के लिए, मतलब नेगेटिव सेंस में मैं कह रहा हूँ, तो नया काम धंधा मिल गया क्योंकि पीपल आर मोस्टली अनएम्प्लॉयड। तो उन्होंने भी क्या करना शुरू किया, वही जमतारा की तरह करना शुरू कर दिया, कॉल्स करने लगे, साइबर अटैक करने लगे, पैसा चोरी करने लगे, वो सारी चीजें। रिकॉर्ड ये कहता है अभी तक का रिकॉर्ड, और ये बिल्कुल सरफेस के ऊपर है, अभी तो इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई है। रिकॉर्ड ये कहता है अभी तक नूह में रहने वाले क्रिमिनल्स के द्वारा 20,000 लोगों को इंडिया में ठगा गया है, 100 करोड़ रुपए से भी ज्यादा उनसे उनके अकाउंट से निकाल लिया गया है। और भैया अभी तो इन्वेस्टिगेशन सिर्फ शुरू हुई है, अभी तो ये बहुत डीप तक जाने वाला है। बेसिकली हरियाणा की गवर्नमेंट का ये कहना है कि हम इस केस को एज अ एग्जाम्पल के रूप में सेट करने वाले हैं, हम ये जो केस की बिल्कुल बॉटम तक जाएँगे और बॉटम तक जाने के बाद दुनिया को ये दिखाएँगे कि देखो भाई आप बच नहीं सकते। हालाँकि जो क्रिमिनल, अ, जो होते हैं साइबर अटैक्स वगैरह के अंदर कोई फेस नहीं होता है, क्योंकि फिजिकल एक्टिविटी तो ऐसा होती नहीं है, फिर भी उन्होंने कहा है कि हम सब ये करने वाले हैं। हजारों की संख्या में वहाँ पे नकली सिम कार्ड्स पाए गए हैं और आधार कार्ड, नकली आधार कार्ड के बेसिस पे सिम कार्ड, अ, रिलीज किए जाते हैं, अपलोड कर दिए जाते हैं और फिर बाद में उन्हीं सिम कार्ड से ये सारी चीजें होती हैं। फेक आधार का यूज करके, फेक आईडी का यूज करके बैंक अकाउंट ओपन करवाए जाते हैं जिनमें ये पैसा डलवाया जाता है, क्योंकि नो योर कस्टमर्स वगैरह जो बैंकों में होता है या जो सिम कार्ड खरीदने के लिए आप जाते हो उनका जो है मिसयूज किया जाता है। तो ये तो चीजें हो गई कि भैया क्रिमिनल इस तरह से काम वहाँ पे कर रहे हैं। तो ये तो आप एग्जाम्पल के तौर पे दे सकते हो अगर एग्जाम में साइबर सिक्योरिटी को लेके आपके पास क्वेश्चन आता है। ऑलरेडी यहाँ पे क्वेश्चन आ चुके हैं, 2021, 2020 के अंदर क्वेश्चन आ चुके हैं। देखिए साइबर डोम प्रोजेक्ट के बारे में ऑलरेडी यहाँ पे क्वेश्चन आ चुका है, explain how it can be useful in the controlling internet crimes in India. तो ये प्रोजेक्ट के बारे में हम लोग पहले बात कर चुके थे, लास्ट ईयर हम लोगों ने बात किया था। तो आप इसको पढ़ के थोड़ा सा कंटेंट लिखना चाहो तो लिख सकते हो, ये UPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। उसके अलावा देखिए what are the different elements of the cyber security, keeping in view the challenges in the cyber security, examine the extent to which India has successfully developed a comprehensive national cyber security strategy. ठीक है, इसे हम लोग C, C N, uh, C S S भी कहते हैं। तो क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहाँ से आता है। तो साइबर सिक्योरिटी की बड़ा इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है, तो इसके आसपास आपको नोट्स तैयार कर लेने चाहिए। साइबर जो थ्रेट होता है बच्चों वो चार तरह का होता है। एक होता है साइबर, साइबर एस्पियोनाज। साइबर एस्पियोनाज का मतलब होता है सीक्रेट इंफॉर्मेशन को निकालना। ये कई तरह से निकाली जा सकती है, जैसे आपके लैपटॉप में, आपके मोबाइल फोन वगैरह में मलिशियस सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया जाता है स्पाईवेयर वगैरह के थ्रू, ट्रोजन हॉर्सेस के थ्रू, जिससे आपकी आईडी वगैरह को वहां से निकाल लिया जाता है। आप अपने लैपटॉप के अंदर क्या एक्टिविटीज कर रहे हो उसकी एस्पियोनाज की जाती है। ये नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा हो सकता है। यस, जैसे हमारे साइंटिस्ट हैं या रिसर्चर्स हैं, उनके लैपटॉप वगैरह को इस तरह से एस्पियोनाज किया जाता है, सर्विलेंस किया जाता है। फिर एक आ जाता है साइबर अटैक। देखिए इसका तो मतलब ही अटैक है, तो अटैक का मतलब ही डिस्ट्रक्शन होता है, तो इसका तो सीधा सा मतलब है डैमेज करना है, डिस्ट्रॉय करना है अपने टारगेट कंप्यूटर नेटवर्क सिस्टम को। एक होता है साइबर टेररिज्म। टेररिज्म भी जो है अटैक जैसा ही होता है। टेररिज्म में अलग अलग चीजें की जाती हैं, जैसे टेररिस्ट अटैक को प्लानिंग करना, सिंपथाइजर्स को रिक्रूट करना, प्रोपागेंडा फैलाना और फंड रेज करना, ये साइबर टेररिज्म के अंदर पार्ट कर, पार्ट होता है। फिर होता है साइबर वॉरफेयर। वॉरफेयर तो मतलब दोनों साइड से भरपूर मात्रा में साइबर अटैक होते हैं, एकदम फुल ऑन, जिसमें हम लोग दूसरी कंट्री की इंफ्रास्ट्रक्चर को भी डिस्ट्रॉय करने की बात करते हैं, उनकी कंप्यूटर्स को अटैक करते हैं, थेफ्ट करते हैं, वैंडलिज्म करते हैं। जैसे UPSC की वेबसाइट को कुछ समय पहले वैंडलाइज किया गया था, है ना। आ, उसके अलावा इसरो की वेबसाइट को भी कुछ साल, कुछ साल पहले तक वैंडलाइज किया गया था। बेसिकली उसकी वेबसाइट के ऊपर कुछ हो ऐसा ऑब्जेक्शनेबल टाइप का कुछ पिक्चर वगैरह डाल देते हैं। डिस्ट्रक्शन भी हो जाता है भैया क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर का। क्रिटिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब ये होता है जैसे हमारा इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड होता है, हमारा न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट्स वगैरह होते हैं, ये क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं जिनके ऊपर अटैक किया जा सकता है और इनको डिस्टर्ब किया जा सकता है। कुछ साल पहले की ही यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, जब मुंबई के अंदर, मुंबई में क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर अटैक किया गया था और उसकी पावर सप्लाई को, पावर सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर दिया गया था, जिसमें वहाँ के जो दिल्ली की, मुंबई की जो लोकल ट्रेन वगैरह है वो पूरा डिस्टर्ब हो गया था। ऐसा ही एक अटैक किया गया था ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटी के ऊपर इसराइल के द्वारा। एक वायरस था जिसका नाम था स्टकनेक्स, स्टक्सनेट, ये याद रखना Prelims के लिए, जिसमें से क्या उन्होंने किया था, न्यूक्लियर जो साइट्स हैं उनकी, उनको डिस्ट्रॉय कर दिया था, फिर, उनके कंप्यूटर वगैरह को डिस्ट्रॉय कर दिया था, जिसमें ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है ऐसा माना जाता है कि पंद्रह बीस साल पीछे चला गया था। तो इस तरह के जो अटैक किए जाते हैं क्रिटिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम के द्वारा। तो जो लड़ाइयाँ होती हैं, आज की लड़ाइयाँ भैया जमीन पे नहीं होती हैं, आसमान पे नहीं होती, आजकल लड़ाइयाँ कंप्यूटर के थ्रू भी होती हैं। तो बहुत सारा इंपैक्ट होता है साइबर अटैक का। लॉस ऑफ इंटीग्रिटी होता है। अब जैसे मान के मान के चलिए, लॉस ऑफ इंटीग्रिटी का मतलब ये है, जैसे बैंक होता है, अब बैंक में जो है लोग क्रेडिट लेने के आते हैं, लोन लेने के लिए आते हैं, तो जो कंप्यूटर सिस्टम होता है बैंक का वो डिसाइड करता है कि इस आदमी को लोन दिया जाए कि नहीं दिया जाए। लेकिन अगर उस कंप्यूटर सिस्टम के अंदर वायरस आएगा तो वो ऐसे लोगों को भी लोन दे सकता है जो कि फ्रॉड होते हैं। तो डिसीजन मेकिंग जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है, इनएक्यूरेट हो जाती है, है ना। तो वो तो ऑफकोर्स सारी चीजें हैं ही। अब अगर अटैक आपके कंपनी के ऊपर हो जाता है, सॉफ्टवेयर के ऊपर हो जाता है, आप सर्विस प्रोवाइड नहीं करवाओगे तो loss of availability is also. Confidentiality, yes, आपका डेटा चोरी कर लिया जाता है, नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट होता है, तो कॉन्फिडेंशियलिटी। फिजिकल डिस्ट्रक्शन, जैसे अभी हम लोगों ने देखा यहाँ पे मुंबई का वो सारा चीजें हुआ है ना। फाइनेंशियल लॉस तो ऑफकोर्स होता है, ये बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान हर साल जो है वो होता है। और national security issues, peace and the stability of the country, terrorist attack वगैरह, वो सब इस तरह के इंपैक्ट यहाँ पे होते हैं। तो ये चीजें आपको जो है मैंने बता दिया, ठीक है, आप इस तरह को इसको देख सकते हो। ये ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कशन यहाँ पे कर लिया है। उसके अलावा साइबर सिक्योरिटी प्रिपेयर्डनेस, हमारी कंट्री ने कौन कौन से स्टेप लिए हुए हैं। Section 66 F of I T act, national security cyber security policy 2013, NCIIPC, CERT in, cyber Surakshit Bharat initiative, national cyber coordinating centre, national cyber security, information security, education and the awareness project. इसे कहते हैं कंटेंट और इसे कहते हैं आपकी एग्जाम के लिए तैयारी। अगर आप इस तरह से तैयारी करोगे तो मजाल है कि कोई क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए और आप उसको सोल्व नहीं कर पाओ। तो जो क्वेश्चन आपको दिया आप उसको सोल्व करने की कोशिश करें और इस कंटेंट को अपने नोट्स के अंदर ऐड कर लें, या तो इसी कंटेंट को सीधा सीधा ऐड कर लो, अगर आप हैंड रिटन पसंद करते हो लिखना तो वो भी कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है। चलिए जी, ये तो हम लोगों ने थोड़ा देख लिया है। Update NPR to enumerate self during next census, census update NPR to enumerate self. Enumerate का मतलब यह है कि जो लिस्ट होती है सेंसस वाली, जिसमें जो घर हाउस, जो हाउस टू हाउस सर्वे किया जाता है सेंसस के लिए, उसमें हमारा नाम, पता, हमारा ऑक्यूपेशन, हमारी एज वगैरह वो सब किया जाता है। अब कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि यार वो जो डोर टू डोर सर्वे करने आते हैं ना, उससे हमारी प्राइवेसी को खतरा होता है। तो सरकार ने पहली बार ये किया कि देखिए, अगर आप ऐसा चाहते हो कि वो हाउस जो डोर टू डोर सर्वे करते हैं वो इन्फॉर्मेशन आप उनको ना दो, तो आप खुद अपनी इन्फॉर्मेशन दे सकते हो। पहली बार ऐसा हो रहा है, आप सेल्फ एनुमरेट कर सकते हो ऑनलाइन जाके। ये आप ये कह सकते हो इंडिया में अपनी तरह का पहला फर्स्ट डिजिटल सेंसस होगा जो सिटीजन्स को अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि वो खुद जाके अपने डेटा को अपडेट करें। कई तरह का डेटा हो सकता है वहां पे, है ना, फैमिली में किसी की डेथ हुई है, किसी का बर्थ हुआ है, जॉब चेंज हुई है, लोकेशन चेंज हुई है, तो इस तरह का डेटा आप जाके वहां पे कर सकते हो एनपीआर। अभी फिलहाल ये जो एनपीआर किया जाएगा अपडेट, अगर आप करना चाहते हो तो ये पोर्टल है। अभी ये जो पोर्टल है सिर्फ इंग्लिश में अवेलेबल है, अभी दूसरी लैंग्वेज के ऊपर शायद इसे काम चल रहा है, और अभी मोबाइल एप्लीकेशन वगैरह में इसकी लॉन्च हुई नहीं है, लेकिन धीरे अभी वो जल्दी लॉन्च हो जाएगी, तो आप इस पे जाके अपना अपडेट कर सकते हो। ठीक है, क्योंकि if citizen want to exercise the right to fill the census form on their own, otherwise क्या होता है, ऑफिसर आपके घर में आता है, आपसे डिटेल पूछता है और आप उस फॉर्म को फिल करता है, आप उसको बताते हो वो फिल करता है, लेकिन आप चाहते को वो फिल ना करें, आप खुद फिल करो, तो आप ये काम खुद से कर सकते हो। एनपीआर को सबसे पहले रखा गया था 2010 के अंदर, फिर इसको अपडेट किया गया था 2015 के अंदर। अब तक 119 करोड़ लोग एनपीआर के अंदर अपना डेटा डाल चुके हैं।
मतलब जो 2010 और 15 में हुआ था वो तो फिजिकल फॉर्म में ही हुआ था, वो तो आ, वो ऐसे हुआ नहीं था, है ना। लेकिन अभी आप ऑनलाइन भी कर सकते हो। तो ऑनलाइन करने के लिए आपको क्या देना पड़ेगा, आपको अपना आधार कार्ड और मोबाइल नंबर वहां पे देना जरूरी है, तभी जाके अपनी इंफॉर्मेशन वहां पे आप अपडेट कर सकते हो। तो ये सेंसस का ही पार्ट होगा बेसिकली। जब सेंसस, देखिए अभी तो हो नहीं रहा है सेंसस, अभी तो सरकार ने बताया नहीं है सेंसस कब करेंगे, लेकिन जब भी होगा तो आपकी एनपीआर डिटेल वहां पे अपडेट अपने आप हो जाएगी। और सेंसस दो फेज में होता है, ये आपको अच्छे से पता है। एक होता है हमारा हाउस लिस्टिंग होती है और दूसरा जो है इंडिविजुअल सर्वे होता है। हाउस लिस्टिंग के अंदर मतलब आप ये देख लीजिए कि आपके हाउस की इंफॉर्मेशन होता है, हाउस नंबर, कौन से गांव में है, कौन से ब्लॉक में है, ठीक है, सोशो इकोनॉमिक स्टेटस वगैरह वो सब। और इंडिविजुअल फिर आपका पूरा इंफॉर्मेशन लिया जाता है, आपकी जॉब, आपका एज, आपका जेंडर, है ना, आपकी, आ, आपका ऑक्यूपेशन कब चेंज हुआ, कैसे चेंज हुआ, सोशो इकोनॉमिक पैरामीटर्स वगैरह वो सब जो है दोनों दो फेज में बेसिकली सेंसस किया जाता है। तो एनपीआर के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। एनपीआर आपको ये बताता चलूं कि ये सिटीजनशिप का रिकॉर्ड नहीं होता है। जैसे हमारा आधार कार्ड भी नहीं होता है, सिटीजनशिप का तो नहीं होता है आधार कार्ड भी। जो हमारा वोटर आईडी होता है वो हमारे सिटीजनशिप का स्टेटस होता है। एनपीआर के अंदर हम लोग उन लोगों को इंक्लूड करते हैं जो कि यूजुअल रेजिडेंट होते हैं हमारी कंट्री के। रेजिडेंट और यूजुअल रेजिडेंट में क्या फर्क होता है दोस्तों? यूजुअल रेजिडेंट वो होता है जो किसी भी जगह पे लोकल एरिया में कम से कम छह महीने के लिए रह रहा हो, आप उसे यूजुअल रेजिडेंट बोलते हो। या फिर उस पर्टिकुलर जगह पे वो छह महीने तक रहने का प्लान उसने बनाया हो, कि जैसे मान लो दिल्ली में शिफ्ट हो गए आप UPSC की तैयारी करने के लिए, आप वहां पे एक साल से आप रह रहे हो, छह महीने से ज्यादा सात महीने रह रहे हो, तो आप जो है वहां के यूजुअल रेजिडेंट हो जाओगे और आप एनपीआर के अंदर अपना डेटा अपडेट कर सकते हो। ये सब आपको पावर दी जाती है सिटीजनशिप एक्ट 1955 के अंडर में, ठीक है। ये 2010 में पहली बार कलेक्ट किया, 2015 में वो ऑलरेडी मैं इंफॉर्मेशन आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो अनलाइक द एनसीआर, एनसीआर तो क्योंकि सिटीजन का डेटा होता है, NPR is not a citizen enumeration drive as it would record even a foreign staying. अगर कोई फॉरेन, अगर ब्रैड पिट इंडिया में आया हुआ है, अगर वो छह महीने से ज्यादा रह रहा है, तो भैया वो भी एनपीआर के अंदर अपना डेटा डालेगा, वो भी उसको अपडेट कर सकता है। तो ये थोड़ा आपको आइडिया यहाँ पे होना चाहिए। सेंसस के बारे में बेसिक बेसिक सी जो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे आपने आपको दिया हुआ है। ये कंटेंट आपके पास पहले से होगा, अगर नहीं है तो आप यहाँ से इसको देख सकते हो। तो सेंसस की अगर हम लोग इंडिया की हिस्ट्री की बात करें तो मौर्य टाइम से जो है सेंसस किया जाता था। अर्थशास्त्र के अंदर भी सेंसस के बारे में कुछ बातें कौटिल्य ने बोली हुई हैं, लेकिन सिस्टमेटिक तौर पे जो इंडिया में सेंसस की शुरुआत हुई थी बेसिकली वो 1981 से हुई थी और उसके बाद कॉन्टिन्यूसली अभी तक उसके अंदर कोई ब्रेक नहीं आया है। हाँ, हर 10 साल बाद वो किया जाता है। अनफॉर्चुनेटली कोविड की वजह से दो हज़ार इक्कीस में जो सेंसस होना था वो नहीं हो पाया और सरकार ने ये भी नहीं बताया कि भैया इसको हम लोग नेक्स्ट कब करेंगे। 2011 में जो सेंसस हुआ था वो जो फिफ्टींथ सेंसस जो है इंडिया में था, फिफ्टीन सेंसस मतलब 150 ईयर्स, क्योंकि हर 10 साल के बाद होता है। 2011 सेंसस ये कहता है कि जो अर्बन, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है, कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि शहरों में तलाक ज्यादा होते हैं, गांव में तलाक कम होते हैं, लेकिन 2000 सेंसस पता क्या कहता है, 11 सेंसस जो अर्बन एरियाज में डिवोर्स रेट है वो है 0.89%, रूरल एरिया में वो है 0.82%, मतलब गांव वाले ज्यादा पीछे नहीं है, ठीक है। उसके अलावा इन्होंने और कई सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिया है, जैसे इंडिया की जो पॉपुलेशन है it grew by 17.7% during 2001 and 2011 against 21.5 पर इन द प्रीवियस सेंसस। मतलब 1991 से लेके 2001 के बीच में हमारी जो पॉपुलेशन ग्रोथ थी वो कितनी थी, 21.5। 2001 और 11 के बीच में हो गई 17.7। इसका मतलब पॉपुलेशन जो ग्रोथ रेट है वो धीरे-धीरे कम होती नजर आ रही है। फीमेल जो ग्रोथ रेट है वो 18.3% है, मेल जो ग्रोथ रेट है वो 17.1% है। मतलब फीमेल ग्रोथ थोड़ी सी ज्यादा हो रही है, क्योंकि जो पहले, अ, जिस तरह से, अ, सेक्स सिलेक्टिव अबॉर्शंस हुआ करते थे वो अभी कम होते हैं और लोग ज्यादा अवेयर भी हो गए हैं। अर्बन पॉपुलेशन की बात करें तो 1951 में इंडिया में जो अर्बन पॉपुलेशन थी वो थी 17.3%, 2011 के सेंसस के हिसाब से ये हो गई है 31.2%। तो अर्बन एरियाज में ज्यादा हम लोग यहाँ पे जा रहे हैं। लिटरेसी रेट की अगर हम लोग बात करें तो लिटरेसी रेट में हमारा यहाँ पे चेंज हुआ है। 2011 में जो हमारा लिटरेसी रेट था वो था 60.4% और 2011 में, अ, सॉरी एक में था, अ, 60.4, 2011 में अपना हो गया seventeen seventy three percent literacy rate. 2021 में हो सकता है 80% से ज्यादा चला जाए, इसके भी काफी चांसेस हैं, लेकिन जब सर्वे होगा तब इसको हम लोग देखेंगे। सेक्स रेशियो की हम लोग बात करें तो 2001 में जो है इट वाज 940 फीमेल ऑन 1000 मेल, मतलब 60 जो मेल है भाई वो अकेले हैं, 60 मेल जो है वो यहाँ पे ज्यादा है। अगर रिलीजन की बात करें तो हिंदूज की पॉपुलेशन थी अराउंड 80% और जो मुस्लिम, अ, कम्युनिटी की प्रॉब्लम थी दैट वाज, अ, पॉपुलेशन थी दैट वाज अराउंड 14.3%, 172.2 मिलियन। उसमें से पहली बार ऐसा हुआ था कि 2011 के सेंसस में हम लोगों ने एक और नया कैटेगरी ऐड किया था, नो रिलीजन। आप कोई भी रिलीजन से बिलोंग नहीं करते हो, अगर आप एथियस्ट हो, नास्तिक हो, तो आप इसके अंदर भी डाल सकते हो, जिसके अंदर इंडिया में लेस देन 1% लोग जो है 0.024% के आसपास नो रिलीजन कैटेगरी के अंदर भी आते हैं। अगर मैरिजेबल एज की बात करें, मीडियन एज की, तो वो भी यहाँ पे थोड़ी सी इंक्रीज हुई है। इट वाज 18.2% इन 2001, जो कि 2011 में 19.2 हो गई वीमेन के लिए। मेल के लिए, पुरुषों के लिए पहले थी कितनी है 22.6 और अभी हो गई है 23.2 मीडियन एज। मतलब लेट लोग जो है थोड़ा सा लेट शादी कर रहे हैं। तो ये थोड़ा सा सेंसस के बारे में आपको डेटा पता होना चाहिए, थोड़ी इन्फॉर्मेशन आपको होनी चाहिए। और इसी के रिगार्डिंग जो है आज एक टेक सेक्शन के अंदर भी सेंसस के बारे में एक छोटा सा आर्टिकल दिया हुआ है।
जिसमें उन्होंने ये कहा है कि भैया सेंसस का हम लोग किस तरह से बेटर यूज कर सकते हैं और सेंसस के अंदर क्या-क्या कमियां हैं उसको कैसे इंप्रूव कर सकते हैं और हमारी पॉलिसी मेकिंग के लिए हम लोग सेंसस का और किस तरह से ज़्यादा यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, तो इन्फॉर्मेशन थोड़ा सा इन्होंने यहाँ पे दिया है। कोई एक दो चीज़ें उन्होंने यहाँ पे जो बोली हुई है, पहले बात तो ये पता होना चाहिए। देखिए सेंसस तो 2011 के अंदर आ गया था, लेकिन सेंसस के रिगार्डिंग जो डेटा है, अलग अलग डेटा, सोशियो इकोनॉमिक डेटा, वो 2011 में नहीं आता है। 2011 से आना डेटा शुरू होता है, फिर उस डेटा के ऊपर काम किया जाता है 2012 में, 13 में, 14 में, 15 में, 16 में, इस तरह से डेटा रिलीज होता है। एक एग्जांपल दिखाता हूं आपको यहाँ पे। इंटरनल माइग्रेशन का जो डेटा था जो 2011 के सेंसस में कलेक्ट किया गया था, पब्लिक के लिए इंफॉर्मेशन जो है 2016-17 के सर्वे में अपडेट की गई थी। सोच के देखिए, 6 साल के बाद 2011 के डेटा को अपडेट किया गया, मतलब उसको रिलीज किया गया। और ऐसा सिर्फ एक ही केस में नहीं है, बहुत सारे केस में ऐसा होता है, डेटा बाद में आता है। तो जब भैया डेटा आप रिलीज ही नहीं करोगे सेंसस का, सेंसस करने के बावजूद भी, तो पॉलिसी क्या खाक बनेगी, है ना। ये यहाँ पे कुछ, अ, जो है चीजें इन्होंने यहाँ पे कही हैं। तो इनका ये कहना है कि भैया सेंसस का हम लोग बेटर तरीके से यूज कर सकते हैं जितना अभी हम लोग नहीं करते हैं। तो ये थोड़ा सा आप इसको देख लेंगे। चलिए जी, India Australia ties built on the trust. Modi ji Australia की यात्रा पे गए हुए हैं, तो वही सीधी सी बात है, जो कोई मेहमान किसके घर में जाता है तो उसका अच्छा से स्वागत किया जाता है, उसके लिए अरेंजमेंट किए जाते हैं, है ना। तो वैसे ही अरेंजमेंट मोदी जी के लिए भी किया गया। जब ऑस्ट्रेलिया के पीएम इंडिया में आते हैं तो उनके लिए हम भी ऐसा ही करते हैं और एक दूसरे की तारीफ में बड़ी बड़ी बातें करते हैं, सब लोग करते हैं, मेहमान नवाजी ऐसी की जाती है। और इंडिया और ऑस्ट्रेलिया तो अच्छे दोस्त भी हैं, नो डाउट, क्योंकि दोनों का एक कॉमन कंसर्न है, वो है चाइना। और इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर हमारा एक, एक कोलैबोरेशन भी है, ऑफकोर्स है, क्वाड के मेंबर भी हैं और हम लोगों ने फ्री ट्रेड अग्रीमेंट भी किया हुआ है। तो ऑस्ट्रेलिया के साथ हमारे रिलेशन खैर बहुत अच्छे हैं ही और, और भी ज़्यादा मजबूत होंगे आने वाले फ्यूचर में। तो उसको लेके कि जो है ना इन्होंने यहाँ पे, अ, बात की गई है। और हैरी, हैरी से एक पार्क वहाँ पे पड़ता है और जहाँ पे इंडिया के जो लोग हैं वो काफ़ी सेलिब्रेट करते हैं दिवाली, होली वगैरह फेस्टिवल्स, तो उसको लिटिल इंडिया का जो है ऑफिशियली नाम दे दिया गया है वहाँ पे हैरिस पार्क को। और मोदी जी ने कहा कि देखो भाई, इंडिया तो एक कंट्री ऐसा है कि हम लोग सॉफ्ट पावर का यूज़ करते हैं और जिस तरह से हमारा जो हम लोग इम्प्रूव कर रहे हैं तो पूरी दुनिया को लेके ह्यूमन राइट्स हो चाहे ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो, हम हमेशा सबसे आगे खड़े रहते हैं। तो कहीं पे कोई भी डिजास्टर आता है तो इंडिया का आप सबसे पहले वहाँ पे पाओगे। जैसे टर्की के अंदर अभी अर्थक्वेक आया तो वहाँ पे ऑपरेशन दोस्त के तहत हम लोगों ने उनकी बढ़ चढ़ के जो उनकी हेल्प करी। इवन पाकिस्तान के जब अंदर भी फ्लड आया था तो इंडिया ने पाकिस्तान को भी कहा था कि भाई हम आपकी हेल्प कर दें। वो बात अलग है कि पाकिस्तान ने हमारी हेल्प नहीं लिया था, वो एक अलग बात है। बट स्टिल जैसे अफगानिस्तान के अंदर क्राइसिस आता है तो इंडिया वहाँ पे भी बहुत सारा राइस और बहुत सारा वीट वहाँ पे भी सेंड करता है। तो इंडिया की एक ऐसी इमेज बन गई है पूरी दुनिया में कि भाई ये एक ऐसा कंट्री है जो सबकी हेल्प करता है और बदले में एक्चुअली कुछ एक्सपेक्ट भी बहुत ज़्यादा नहीं करता है। तो इंडिया ऑस्ट्रेलिया के रिलेशन खैर बहुत अच्छे हैं, हम लोगों के बीच में फ्री ट्रेड अग्रीमेंट भी हुआ है जिसमें बहुत सारी चीज़ों को लेके हम लोगों ने एक दूसरे की, देखिए फ्री ट्रेड अग्रीमेंट का मतलब यही तो होता है ना कि आप टैरिफ को कम कर देते हो, ऑलमोस्ट जीरो कर देते हो, और कई आइटम पे जीरो कर देते हो, कई आइटम पे बहुत मिनिमम। टैरिफ मतलब टैक्स। जैसे इंडिया में कोई सामान ऑस्ट्रेलिया में जा रहा है तो ऑस्ट्रेलिया वाले उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगाएंगे, अगर ऑस्ट्रेलिया से कोई सामान इंडिया में आ रहा है तो उसके ऊपर नहीं लगाएंगे।
इंडिया से जो सामान ऑस्ट्रेलिया में जाता है क्या क्या जाता है, बहुत सारी चीजें हैं, leathers, gem, jewellery, pharmaceutical, textile, engineering goods जो हम लोग ऑस्ट्रेलिया में भेजते हैं। हम भी ऑस्ट्रेलिया से बहुत सारी चीजें मंगवाते हैं, जैसे कोल, मीट, मैकेडेमिया नट्स और वाइन्स, जिनके ऊपर हम लोग टैक्स नहीं लगाते हैं। यही तो फायदा होता है फ्री, फ्री, अ, ट्रेड अग्रीमेंट का। उसके अलावा सर्विस सेक्टर के अंदर भी हम लोगों ने जो बाउंड्रीज थी पहले वो भी दूर कर दी गई हैं, जैसे प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस। इंडिया की यूनिवर्सिटीज को जो डिग्री हो, डिग्री होती है वो ऑस्ट्रेलिया के अंदर मानी जाती है, जो ऑस्ट्रेलिया के यूनिवर्सिटीज की डिग्री होती है वो इंडिया के अंदर मानी जाती है। लाइसेंस वगैरह जो होते हैं, अगर आप ड्राइविंग लाइसेंस या कोई और लाइसेंस की बात करो तो वो भी हमारे यहाँ पे मान लिए जाते हैं। तो इस तरह की चीज़ें हैं जो कि आप वहाँ पे क-, कर सकते हो। तो हमारा जो ये, अ, डी, अ, बेसिकली हमारा एक ऑब्जेक्टिव है कि अगले 5 साल में हमारी जो ट्रेड है वो 27 बिलियन से इंक्रीज करके एटलीस्ट 50 बिलियन तक हम लोग करेंगे। ये हमारा बेसिकली जो, अ, ऑब्जेक्टिव है। और इनका ये कहना है कि 1 मिलियन जॉब्स हम इस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। तो हमारे बीच में क्या हुआ है, ई सी टी ए, ठीक है, ई सी टी ए हमारे बीच में हुआ है और इसके तहत हम लोगों ने अपने बीच में बहुत सारे अग्रीमेंट यहाँ पे किए हुए हैं। तो आप यहाँ पे जैसे इन्होंने अलग-अलग चीजें बोली हैं, जैसे योगा को लेके, क्रिकेट को लेके हमारे बीच में, अ, जो है कई तरह के अग्रीमेंट हुए, ठीक है, फ्री ट्रेड अग्रीमेंट हमारे बीच में हुआ, ऑपरेशन दोस्त वगैरह। अगर आप उसको पढ़ोगे तो बेसिकली सारी इन्फॉर्मेशन, अ, जो मैंने यहाँ पे बताई है वही इसके अंदर दिया हुआ है। तो ई सी टी ए के अंदर हम लोगों ने क्या किया, बहुत सारी चीजें कवर की, जैसे मैंने आपको बता ही दिया, लेबर इंटेंसिव जो वर्क होता है, जी, जी, ज्वेलरी वगैरह वो सब आपको मैंने बता ही दिया। प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दिया जाएगा, 70% से भी ज़्यादा टैक्स हम लोगों ने कम कर दिया है एक दूसरे की चीज़ों के ऊपर, और कई सारी चीज़ों पर तो जीरो भी कर दिया गया है। वो सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पे कही। शेफ योगा, मतलब फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में, योगा इंडस्ट्री में इंडिया से बहुत सारे लोगों को वहाँ पे एज अ सर्विस सेक्टर के अंडर में आप जा सकते हो, ठीक है। पोस्ट स्टडी वर्क, अगर आप ऑस्ट्रेलिया के अंदर स्टडी करते हो, 2 साल का 3 साल का कोर्स करते हो, कोर्स खत्म होने के बाद भी 2 से 4 साल तक आप ऑस्ट्रेलिया में काम कर सकते हो, है ना। तो ये सारी चीज़ें जो है हम लोगों ने यहाँ पे किया ताकि हमारा आगे बढ़िया काम हो, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो और रिलेशन जो है इंप्रूव हो। उसके अलावा फार्मास्यूटिकल सेक्टर तो ऑफकोर्स उसमें तो हम लोग मिलजुल के काम कर ही रहे हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं, थोड़ा आप इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बारे में देख सकते हो। उसके अलावा the Telangana Andhra Pradesh water dispute, ये हम लोगों ने किया था, तो इसका कंटेंट ऑलरेडी आपके पास है, तो ये ऑलरेडी आज का रिपीटेड टॉपिक है, तो इसको करने की आपको ज़्यादा जरूरत अभी है नहीं। उसके अलावा what is the European Union carbon border adjustment mechanism, ये भी हम लोग पहले 2 बार कर चुके हैं, तो ये भी रिपीटेड टॉपिक है, इसको भी आपको करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। जो नए स्टूडेंट हैं वो डेफिनेटली इसको थोड़ा सा पढ़ लें, लेकिन जो पुराने स्टूडेंट हैं उनको ये हम लोगों ने ऑलरेडी 2-3 बार क्लास में कर लिया है। यूरोपियन यूनियन बेसिकली क्या करना चाहता है, वो ये चाहता है कि यूरोप के अंदर, जैसे मान लो यहाँ पे यूरोप है और यहाँ पे है रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, अगर पूरी दुनिया में कोई भी सामान यूरोप के अंदर आता है, कोई भी सामान, और अगर उस सामान को प्रोड्यूस करने में फॉसिल फ्यूल का यूज हो रहा है, कोल का यूज हो रहा है, ठीक है, उसके ऊपर हम लोग एक्स्ट्रा टैक्स लगाएंगे।
ये बेसिकली कहता है यूरोप का नया carbon border adjustment mechanism, basically carbon tax की बात कर रहा है। अब इससे इंडिया में नुकसान होगा क्योंकि इंडिया से बहुत सारा सामान जो है, खासकर स्टील हो गया या सीमेंट हो गया, हम लोग जो यूरोप के अंदर एक्सपोर्ट करते हैं उसको प्रोडक्शन करने में फॉसिल फ्यूल का यूज करते हैं। तो ये इंडिया का बेसिकली अभी यहाँ पे एक क्राइसिस टाइप की सिचुएशन आ गई है यूरोपियन यूनियन के साथ। तो ये थोड़ा सा आप उस तरह से पढ़ सकते हो। चलिए, यहाँ से हम लोगों ने आपसे क्वेश्चन भी पूछे थे, दो क्वेश्चन, ये तो हमने आपको सेल्फ प्रैक्टिस के लिए दिया था और ये आपको दिया था इसको सोल्व करने के लिए। तो the formation of the ozone hole in the Antarctic region has become a cause of concern, what could be the reason for the formation of the hole. Ozone hole की जब हम लोग बात करते हैं, आंसर इसका हो जाता है presence of the prominent polar front and stratospheric clouds and inflow of the chlorofluorocarbons. Chlorofluorocarbon की वजह से तो वो सब कुछ होता है, क्योंकि जो क्लोरीन होता है वो ओजोन के साथ रिएक्शन करता है और रिएक्शन करने से ऑक्सीजन जो है वो रिलीज करता है। तो O3 कन्वर्ट हो जाता है O2 के अंदर, एंड इट इज डेंजरस, क्योंकि स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर हमें ओजोन चाहिए, ऑक्सीजन नहीं चाहिए भैया। ग्राउंड के ऊपर हमें ऑक्सीजन चाहिए, ओजोन नहीं चाहिए। तो ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है उसको रिड्यूस करते हैं। और जो स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स होते हैं हमारे, जो कि स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर होते हैं, उनके थ्रू जो है ये रिएक्शन करता है। स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स बेसिकली उसको एज अ सरफेस प्रोवाइड करवाते हैं उस रिएक्शन के लिए, एक उसको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाते हैं। तो ये इसका आंसर यहाँ पे हो जाता है। कमेंट सेक्शन में आप मुझे ये बताइए कि ओजोन होल के लिए हम लोगों ने कौन कौन सी ट्रीटी किया हुआ है। तो हमारे पास एक प्रोटोकॉल है, कन्वेंशन है, तो उसका नाम आप कमेंट सेक्शन में बताओगे तो मजा आएगा। चलिए जी, IMF ask Sri Lanka to reach timely restructuring deal with the creditors. तो ये तो ऐसे पुराना टॉपिक है, आ, मैंने आपको सेल्फ स्टडी के लिए डाला था इसको एडिशनल टॉपिक्स के अंदर। हल्का सा आपको आइडिया दे, दे देता हूँ ये क्या है पूरा मामला। क्रेडिटर्स मतलब जैसे अगर श्रीलंका की हम लोग बात करें तो इंडिया, चाइना और जापान, ये तीन सबसे बड़े क्रेडिटर हैं श्रीलंका के। और हमारा जो पैसा हम लोगों ने श्रीलंका को दिया हुआ था, श्रीलंका उसे रिपेमेंट नहीं कर पा रहा है। और श्रीलंका चाहता है कि वो आईएमएफ से हेल्प ले, लेकिन आईएमएफ ने उसको ये कहा है कि भैया पहले आपके जो क्रेडिटर हैं इंडिया, चाइना और, और, और जापान, आप इनसे परमिशन लेके आइए, ठीक है, तब हम आपको पैसा देंगे। और आप जो मान लो इंडिया ने श्रीलंका को जो लोन दिया हुआ है पहले से ही, उसकी रिस्ट्रक्चरिंग करिए। रिस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या होता है, हल्का सा आपको आइडिया दे देता हूँ। जैसे मान लो मैंने आपसे हजार रुपए उधारे लिए हुए हैं और मैंने आपको ये कहा था कि भैया मैं आपको छह महीने बाद लौटा दूँगा, लेकिन छह महीने के बाद आपको मैं हजार रुपए नहीं दे पा रहा हूँ, तो मैं क्या करूंगा, आपके साथ नेगोशिएशन करूंगा। उस नेगोशिएशन को ही एक्चुअली रिस्ट्रक्चरिंग कहते हैं। मैं आपको ये बोलूंगा देखो भाई मेरे पास फिलहाल हजार रुपए नहीं है, आप मुझसे ना दो महीने बाद ले लेना। दिस इज रिस्ट्रक्चरिंग. आप उसका टाइम पीरियड इंक्रीज कर देते हो। या फिर आपको यह मैं बोलूंगा कि यार मेरे पास देखो हजार तो नहीं है, प्लीज सेवन हंड्रेड है, उसमें काम चला लो। तो अगर अमाउंट को अगर रिड्यूस कर देते हो उसे भी रिस्ट्रक्चरिंग कहते हैं। तो आईएमएफ ये कह रहा है श्रीलंका से कि भैया आपके जो क्रेडिटर हैं आप उनसे अपने लोन का रिस्ट्रक्चरिंग करवाइए।
रिस्ट्रक्चरिंग करने के बाद हमें भरोसा हो जाएगा आपके ऊपर, तो हम आपको पैसा दे देंगे। तो श्रीलंका के ऊपर ये प्रेशर काफी समय से बना हुआ है। इंडिया और जापान ने ऑलरेडी रिस्ट्रक्चरिंग कर दिया है, चाइना ने अभी तक नहीं किया है, तो ये थोड़ा सा इशू यहाँ पे आता है। चलिए, the paradox of the BRICS, its new pathway. अब ब्रिक्स के बारे में आपको ऑलरेडी अच्छे से इंफॉर्मेशन है। ब्रिक्स के अंदर हमारा ब्राजील आता है, रशिया आता है, इंडिया आता है, चाइना आता है और साउथ अफ्रीका आता है। अब ये हम लोग मल्टीलेटरलिज्म की बात करते हैं। अब यहाँ से कहीं UPSC में ऑलरेडी बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हर साल आपको एक आधा क्वेश्चन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से देखने को मिलता है। ये तो क्वेश्चन जो ऊपर वाला डाला हुआ आपकी सेल्फ प्रैक्टिस के लिए डाला हुआ है। नीचे जो क्वेश्चन है दोनों UPSC के क्वेश्चन, ये तीसरे वाला भी UPSC का ही प्रीवियस क्वेश्चन है। ये था शायद 2021 का है, ये 2022 का है, जो भी है ईयर मुझे याद नहीं है, बट क्वेश्चंस मुझे ध्यान है। Critically examine the aim and the objective of SCO. SCO का मतलब क्या कहता है? Shanghai Cooperation Organisation. What importance does it hold for India? Simple question है, सिंपल। इसका एम बताना है, ऑब्जेक्टिव बताना है और इंडिया के हिसाब से उसकी इंपॉर्टेंस बतानी है। 250 वर्ड्स में है तो थोड़ा स्कोप लिखने का यहाँ पे है। The newly tried nation partnership AUKUS के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये 2021 का क्वेश्चन है, ये भी 250 वर्ड्स के अंदर आपको पूछा गया है। Apart from that quadrilateral Quad के बारे में क्वेश्चन पूछा गया। Quad is transforming itself in a trade bloc from military alliance in the present times, discuss, 250 words में। तो ये UPSC के प्रीवियस क्वेश्चंस हैं। आज के जो मैंने आपको दिया हुआ लिखने के लिए वो दिया हुआ है, multilateralism is on the rise in world politics. In this context discuss the relevance and the challenges of the new groups and modification of the old ones. 250 words 50 mark. आप ये अटेम्प्ट कर सकते हो खुद से, ये आपकी प्रैक्टिस के लिए डाला हुआ है। तो इनका ये कहना है कि भैया आज के जमाने में मल्टीलेटरलिज्म चलता है, आज के जमाने में कोई एक पावर सेंटर नहीं है। एक जमाना हुआ करता था जब अमेरिका और रशिया जो है सुपर पावर हुआ करते थे। आज के समय में पावर अमेरिका में भी है, रशिया में भी है, चाइना में भी है, इंडिया में भी है, यूके में भी है, कोरिया में भी, जापान में भी है। तो कोई एक ग्रुप नहीं है। तो ये जो ग्रुप्स है ना बनते रहते हैं, टूटते रहते हैं। हमारे भी तो ऐसे होते हैं ना, स्कूल में हमारे ग्रुप्स अलग होते हैं, स्कूल में भी अलग अलग ग्रुप्स हो जाते हैं, है ना, कॉलेज में अलग ग्रुप्स होते हैं, अभी यहाँ पे अलग ग्रुप्स हैं, फिर टूटते रहते हैं, जुड़ते रहते हैं, बनते रहते हैं, है ना। ऐसा ही इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर भी होता है। पुराने ग्रुप्स की रेलेवेंस कम हो जाती है, कुछ नए ग्रुप्स बन जाते हैं, पुराने ग्रुप्स जो है वो टूट जाते हैं, नए बन जाते हैं, वो सब चलता रहता है। जैसे इन्होंने यहाँ पे बताया, जैसे नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की हम लोग बात करें तो एक समय हुआ करता था कोल्ड वॉर के दौरान जब इसका बहुत रेलेवेंस हुआ करता था, जी सेवेंटी सेवन का बहुत रेलेवेंस हुआ करता था कोल्ड वॉर के दौरान, लेकिन आज इसका रेलेवेंस खत्म हो गया, नाम का भी, और जी सेवेंटी सेवन तो बिल्कुल ही खत्म हो गया, खत्म हो गए। उसके अलावा सार्क की आप बात करें, सार्क, सार्क की जो लास्ट मीटिंग है भैया 2014 में हुई थी, 9 साल पहले हुई थी। लेकिन सार्क का ऑफिस अभी भी मेंटेन है, लेकिन मीटिंग नहीं होती है, तो सार्क का रेलेवेंस भी धीरे धीरे खत्म होता नजर आ रहा है। एशियान की अगर बात करें, एशियन अभी फंक्शन कर रहा है थोड़ा बहुत, लेकिन जिस तरह से चाइना में जो चीजें हो रही हैं और म्यांमार के अंदर जो चीजें हो रही हैं, एशियन वाले उनके ऊपर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं, खासकर म्यांमार के ऊपर, तो उसके अंदर भी इश्यूज हैं। एशियन की भी अब वो रेलेवेंस नहीं रहा। ऐसे ही ब्रिक्स की उन्होंने बात किया, ब्रिक्स को जब बनाया गया था तो बड़े जोरों शोरों से बनाया गया था, लेकिन ब्रिक्स भी धीरे धीरे अपना रेलेवेंस जो है वो खत्म होता नजर आ रहा है।
इसके पीछे क्या रीजन है? क्योंकि ब्रिक्स के जो मेंबर हैं उनके बीच में भैया बहुत अच्छी इक्वेशन नहीं है। आप गलवान देख लीजिए, यूक्रेन कन्फ्लिक्ट देख लीजिए, रशिया और यूक्रेन वाले कन्फ्लिक्ट की वजह से बहुत सारी चीजें हुई, इंडिया चाइना के बीच में जो चीजें चलती हैं बॉर्डर के ऊपर, इन सारी चीजों की वजह से ब्रिक्स का रेलेवेंस धीरे धीरे कम हो रहा है, क्योंकि इनके बीच में खुद ही नहीं बनती है तो भैया आप दूसरों को क्या ही करोगे, राइट। ये बहुत बड़ी चीज है। उसके अलावा कहता है the groups may have lost its mojo but the numerous nation want to admit. अभी भी कई सारी कंट्री ऐसी हैं जो ब्रिक्स के अंदर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। अब यहाँ पे यही तो पैराडॉक्स है, एक तरफ ब्रिक्स का रेलेवेंस खत्म होता जा रहा है, दूसरी तरफ ब्रिक्स को कंट्री ज्वाइन भी करना, कंट्री ज्वाइन भी करना चाहती है, तो इसी को कहते हैं पैराडॉक्स। तो ऊँट कौन सी करवट बैठेगा हमें पता ही नहीं है। जैसे हम लोगों ने बनाया था इब्सा, तीन कंट्री ने मिलकर इब्सा बनाया था, इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका, ठीक है जी। चाइना इब्सा को ज्वाइन करना चाहता था, लेकिन चाइना इब्सा को ज्वाइन नहीं कर पाया क्योंकि इब्सा के अंदर सिर्फ डेमोक्रेसी ही आ सकती है, और चाइना को इससे बुरा लगा। चाइना ने क्या किया, ब्रिक के अंदर साउथ अफ्रीका को ज्वाइन करवा दिया, जिसका नाम पड़ गया ब्रिक्स। तो जब से ब्रिक्स बना तब से इब्सा का रेलेवेंस हो गया खत्म। 2011 के बाद से इब्सा की एक भी मीटिंग नहीं हुई है, और 2000 मतलब पिछले 10-12 सालों में ब्रिक्स की कम से कम 13 मीटिंग हो चु-, 14 मीटिंग हो चुकी है। इब्सा खत्म हो गया, ब्रिक्स आ गया। तो नई चीजें आती रहती हैं, पुरानी चीजें यहाँ पे खत्म होती रहती हैं। On the economic front it is launch. BRICS ने जब शुरू शुरू में ब्रिक्स बना था तो बहुत लंबा चौड़ा काम किया था, बहुत सारे इनिशिएटिव हम लोगों ने लिए थे, है ना। जैसे न्यू डेवलपमेंट बैंक हम लोगों ने बनाया जिसमें 32 बिलियन डॉलर के आसपास हम लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया। उसके अलावा कंटीजेंसी रिजर्व अरेंजमेंट हम लोगों ने किया, और भी बहुत सारी चीजें करने की हम लोगों ने कोशिश की थी। तो ब्रिक्स का बेसिक पर्पज क्या था? ब्रिक्स का बेसिक पर्पज यही था कि भाई एंटी वेस्टर्न तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन जो आईएमएफ है, वर्ल्ड बैंक है, जिसको वेस्टर्न कंट्री डोमिनेट करती है, हम लोग चाहते थे कि एक उसका ऑल्टरनेटिव लेके आए, जो वर्ल्ड ऑर्डर चल रहा है उसको थोड़ा सा हम लोग चेंज करें, लेकिन प्रॉपर तरीके से हम लोग नहीं कर पाए क्योंकि रशिया और चाइना ये नहीं चाहते। देखो साउथ अफ्रीका, ब्राजील और इंडिया चाहता है कि हम लोग यूएनएससी के परमानेंट मेंबर बने, लेकिन रशिया और चाइना उन लोगों से हर, हर कोई एग्री नहीं करता है। तो भाई जब अपने मेंबर को ही आप सपोर्ट नहीं करोगे यूएनएससी के अंदर, तो आप क्या चाहते हो, आपका रेलेवेंस बना रहेगा? बिल्कुल भी नहीं बनेगा। फिर 2010 के बाद से जो चाइना का एकदम राइज हुआ है, चाइना ने अपने आप को डोमिनेट पोजीशन में लाना शुरू कर दिया है। तो आप किसी ऐसे ग्रुप का पार्ट क्यों बनोगे जहां पे एक बहुत बड़ा कंट्री आपको जो है डोमिनेट करता है हर टाइम, हर डिसीजन में जो है अपनी, अपनी टांग अड़ाता है। उसके अलावा जो रशिया चाइना कोऑपरेशन हुआ है रिसेंटली, वो यहाँ पे बड़ी बात है, ठीक है। साउथ अफ्रीका की चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी बहुत बढ़ गई है पिछले आठ दस बारह सालों में। ब्राजील के अंदर पॉलिटिकल स्ट्रक्चर पूरा चेंज हो गया है, इलेक्शंस वगैरह वहाँ पे आए हुए हैं। बीजिंग चाहता है कि ब्रिक्स कंट्री उसकी करेंसी को यूज करें। तो ये सारी चीजों की वजह से ब्रिक्स जो कंट्री है वो धीरे धीरे उनका मोह भंग हो रहा है बेसिकली। लेकिन कुछ कंट्री वहां पे आना चाहती हैं। इस समय 19 कंट्रीज ने एप्लीकेशन दिया है ब्रिक्स के अंदर कि हम लोग आपको ज्वाइन करें। यही तो पैराडॉक्स है।
एक तरफ ब्रिक्स, ब्रिक्स का रेलेवेंस कम हो रहा है, दूसरी तरफ ब्रिक्स के अंदर मेंबरशिप की बढ़ने की लाइन लगी हुई है। 19 country, Saudi Arabia, UAE, Nigeria, Algeria, Mexico, Nicaragua, Indonesia, Thailand, सबने एप्लीकेशन डाला हुआ है। इसके पीछे रीजन क्या है? रीजन ये है कि पहली बात तो चाइना खुद ब्रिक्स की एक्सपेंशन को पुश कर रहा है। वो चाहता है ब्रिक्स को हम लोग थोड़ा और एक्सपेंड करें, अपना रेलेवेंस दुनिया में बढ़ाना चाहता है चाइना, एंटी अमेरिका। दूसरा रीजन ये है FOMO, fear of missing out. तो ये कंट्री जो है ना, वो चाहती है कि वो इन ग्रुप्स का जल्दी से जल्दी पार्ट बने, ऐसा ना हो कि बाद में दरवाजा बंद हो जाए। <laughs> क्योंकि आप ये देखोगे ये जो कंट्री हैं ये किसी बड़े ग्रुप के ऑलरेडी बहुत सारे ग्रुप दुनिया में ऐसे बने हुए हैं जहां से इनके दर, इनके लिए दरवाजे बंद हो गए हैं, ये उनका पार्ट तो नहीं बन सकते। तो ये चाहते हैं भैया क-, भागते चोर की लंगोट, मतलब कुछ ना कुछ तो बने ना, किसी ना किसी ग्रुप का पार्ट बने यार, पीछे ना रह जाएं, फियर ऑफ मिसिंग आउट। और फाइनली ये जो कंट्री है ऊपर जो लिस्ट में है, यहाँ पे एक एंटी अमेरिका और एंटी यूरोप सेंटीमेंट भी चल रहा है। तो इनको ऐसा लगता है कि ब्रिक्स उनके लिए एक बेटर ऑप्शन है, तो ये कंट्री ब्रिक्स का पार्ट बनना चाहती है। लेकिन घुमा फिरा के बात वही आ जाती है कि ब्रिक्स का खुद का रेलेवेंस कम हो रहा है, क्योंकि इसके मेंबर जो फाउंडिंग मेंबर हैं उनके बीच में इश्यूज क्रिएट हो गए हैं। तो क्या कर सकते हैं हम लोग ब्रिक्स को रेलेवेंट बनाने के लिए? इन्होंने कहा कि हमारे पास तीन ऑप्शन है। पहला तो ऑप्शन ये है कि ब्रिक्स की मेंबरशिप को एक्सपेंड कर दो, सीधा उसको जो है आप 21 कर दो, ये जी ट्वेंटी से भी ज्यादा कर दो उसको, 21, 22 कर दो। दूसरा इनका यह कहना है कि नहीं, इतना ज्यादा करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप 10 मेंबर को इंक्लूड करो, ठीक है। हर एक मेंबर जो है ब्रिक्स में 5 मेंबर हैं, वो दो-दो मेंबर को सपोर्ट करेंगे, तो 10 मेंबर आप इंक्लूड कर दो। कुछ का कहना है कि नहीं नहीं, सिर्फ 5 मेंबर को इंक्लूड करो, हर कंट्री अपना एक मेंबर को जो है वहां पे रिकमेंड करे, आप वो कर सकते हो। इंडिया जो है, India favours the expansion, India चाहता है कि ब्रिक्स एक्सपेंड हो, लेकिन उसके लिए प्रॉपर क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए। और इंडिया ये चाहता है कि ग्रेजुअली मूव करें, ग्रेजुअली एक्सपेंड करें, एकदम से एक्सपेंड नहीं करें। जैसे अर्जेंटीना, इजिप्ट, इंडोनेशिया, यूएई और बांग्लादेश, इन कंट्री के भी ऊपर जो है सभी लोग अग्री कर रहे हैं। तो अगर एक्सपेंशन होता है ब्र-, ब्रिक्स का, तो शायद ये कंट्री यहाँ पे सबसे पहले इंक्लूड होंगी, ठीक है। और लेकिन भाई सीधी सी बात है, जब नए मेंबर इंक्लूड होंगे तो नाम ब्रिक्स तो नहीं रहेगा, उसका नाम भी चेंज होगा। तो नया जब नाम चेंज होगा तब होगा, तब देखी जाएगी उसका रेलेवेंस क्या होता है क्या नहीं होता है। तो दोस्तों काफी डिटेल में हम लोगों ने डिस्कशन किया है, क्वेश्चंस आपके लिए दिए हुए हैं, आप इसको आराम से जाकर देख सकते हो। एक टॉपिक यहाँ पे और है, BJP's Basanagouda Patil Yatnal takes oath in the name of the Hindutva Gau Mata. तो कर्नाटका के अंदर नया यू नो इलेक्शंस हुए, वहां पे इस समय ओथ ली जा रही है। तो ओथ किस नाम पे ली जाती है? ओथ ली जाती है या तो गॉड के नाम पे या कॉन्स्टिट्यूशन के नाम पे।
ठीक है, स्पीकर ने साफ साफ कहा था कर्नाटका के, भैया गॉड या कॉन्स्टिट्यूशन के नाम पे ओथ लीजिए, लेकिन वहां के जो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हैं वो अलग अलग नाम से ओथ ले रहे हैं। कोई गॉड के नाम पे ले रहा है, कोई अपनी लोकल डेटी के नाम पे ले रहा है, कोई वोटर्स के नाम पे ले रहा है, कोई हिंदुत्व के नाम पे ले रहा है, कोई गौ माता के नाम पे ले रहा है, कोई अलग अलग तरीके से ले रहा है। तो स्पीकर साहब काफी गुस्सा हो गए, लेकिन बाद में जब उन्होंने कहा तो लो, सभी लोग कॉन्स्टिट्यूशन और गॉड के नाम पे ले रहे हैं। तो थोड़ा सा आप इस प्रोविजन को देख सकते हो, स्पीकर्स की पावर क्या होती है, किस तरह से उनकी सिलेक्शन होती है, रेजिग्नेशन वगैरह होता है, ओथ टेकिंग प्रोसीजर क्या होता है, है ना, क्या ओथ होती है, कौन किसके नाम पे ओथ लेता है, ये थोड़ा सा टॉपिक आप देख सकते हो। इसके बारे में पढ़ना है तो आप इस लिंक के ऊपर क्लिक कर लीजिए, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। उसके अलावा हमारे पास कुछ एडिशनल आर्टिकल भी हैं जिसकी लिस्ट मैंने आपको यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों आज यहीं पे खत्म करते हैं, कल मिलते हैं नए टॉपिक्स के साथ। Thank you very much, all the best, जय हिंद।